कंधे पर रस्सी लटकाकर शर्ट के निचले हिस्से को बांधकर जो स्टाइल की छाप अमिताभ बच्चन ने हिंदी सिनेमा में छोड़ी, आज के ज्यादातर हीरो बॉडी बिल्डर है। बॉडी दिखाकर, शर्ट खोलकर, एक्शन सीन में मार धाड़, स्टंट कर कर के थक गए होंगे, लेकिन अपने स्टाइल का वैसा जलवा, वैसी छाप कोई हीरो हिंदी सिनेमा के दर्शकों पर अब तक ऐसा छाप नहीं छोड़ा, ऐसा जादू नहीं कर सका जो जादू अमिताभ ने 1978 में दर्शकों के दिलो दिमाग पर रखा।
इसे अपनी जेब में रख ले पीटर, अब ये ताला मैं तेरी जेब से चाबी निकाल कर ही खोलूंगा।
डायरेक्टर की सोच और टीम वर्क के मेहनत को भी नजरअंदाज नहीं किया जा सकता, लेकिन उस किरदार को निभाने वाले कलाकार उसका अंजाम कैसे और किस तरह दे रहा है वह महत्वपूर्ण है। तभी तो हीरो सबसे ज्यादा अपनी फीस लेता है। यह फिल्म दीवार है। हालांकि इसका श्रेय यश चोपड़ा साहब को जाता है, जिस स्टाइल ने अमिताभ बच्चन को हिंदी सिनेमा के पटल पर उस वक्त सबसे ऊपरी पायदान पर पहुंचा दिया था। उस वक्त मेरा बचपन जमशेदपुर में बीत रहा था और मैं देखता था कि फुटपाथ पर काम करने वाले फैक्ट्री वर्कर, छोटे बड़े शहरों में तीन पहिया खींचने वाले रिक्शा चालक, गरीब मजदूर अमिताभ बच्चन के ये लोग ऐसे दीवाने हुए हैं कि इनके हेयर स्टाइल और शर्ट बांध कर चलने का प्रचलन बना दिया था। नाई के सैलून की दुकानों पर अमिताभ बच्चन के फोटो फ्रेम में टंगने लगे। यश चोपड़ा साहब इनके कद और इनके अंदाज का इस्तेमाल बड़ी ही सजिंदगी से किया और निखारा। एक वक्त वह भी था जब अमिताभ बच्चन को दुबले पतले होने या अपनी शरीर की ऊंचाई से आलोचना का शिकार भी होना पड़ता था और दीवार फिल्म के वक्त यह सब कुछ काम आ रहा था। सिनेमा के इतिहास में पहली बार सबसे निचले वर्ग में यंग जनरेशन के लड़कों को प्रभावित किया। हालांकि दीवार के सीन में डॉकयार्ड के मजदूरों का स्टाइल नहीं, दिनचर्या था। वैसे डायरेक्टर ने ऐसा नहीं किया कि इस फिल्म में सब मजदूर रस्सी लटकाए घूम रहे हैं ना, यह स्टाइल सिर्फ हीरो के किरदार पर यश चोपड़ा ने मढ़ा और इस किरदार के साथ शानदार इंसाफ अमिताभ बच्चन ने किया। फिल्म रिलीज हुई और रातों रात अमिताभ बच्चन को एक अलग बड़ा और बेस्ट स्टार बना दिया, जहां किसी हीरो को पहुंचना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन हो गया। मैं यहां यह भी कहना चाहूंगा कि पूरी बात सिर्फ स्टाइल से ही फिल्में नहीं चल जाती है, डायरेक्टर, कहानीकार और हीरो का उत्कृष्ट मिश्रण भी होता है। हालांकि यश चोपड़ा ने अमिताभ के साथ और भी फिल्में बनाई। 1976 में कभी-कभी, 1978 में त्रिशूल, उन्नीस सौ उनासी में काला पत्थर, 1981 में सिलसिला, लेकिन इस तरह का कमाल नहीं हो सका। अमिताभ पर फिर कोई खास और अद्भुत प्लॉट या नए तरह के एक्सपेरिमेंट नहीं कर पाए। यश चोपड़ा साहब ने फिल्म काला पत्थर में खाकी ड्रेस और कंधों पर बेल्ट शत्रुघ्न सिन्हा को थमाया, पर स्टाइल के मामले में वैसी कोई गहरी छाप नहीं छोड़ सके शत्रुघ्न सिन्हा।
आगे बरस के दिनों में mard, hum और संसार जैसी फिल्म में कुछ ड्रेस कोड पर अमिताभ बच्चन पर अलग काम किया गया। mard में ग्रे ड्रेस और बीच में बेल्ट, लेकिन कहानी में वह गहराई वाला संघर्ष नहीं था। फिल्म hum में काला पैंट, काला जैकेट और व्हाइट शर्ट के बीच गले में लाल गमोछा लटकाकर अमिताभ एक नए अंदाज में फिर उतरे, लेकिन कहानी के किरदार में जीवंत भाव की कमी रही। शहंशाह में लोहे के जाली की कवच पहनकर उतरे, लेकिन यहाँ भी वह बात नहीं आई। कहानी बच्चों की कॉमिक्स लगी, बीड़ी पीते, रस्सी लटकाकर, शर्ट बांधकर चलने वाली बात नहीं आई, क्योंकि फिल्म दीवार में एक मुंबई के फुटपाथ और मलिन झोपड़पट्टी से निकलकर सामाजिक आपराधिक असमानताओं में जो कठिन संघर्ष था और उन परिस्थितियों में दो भाइयों के बीच जो दीवार खड़ी होती है, उस किरदार को अमिताभ बच्चन बखूबी निभाते नहीं, जिंदा कर देते हैं। दर्शकों के दिमाग में किरदार और अमिताभ बच्चन दोनों एक साथ मूल भाव में उतरते हैं। ये कहानी सलीम जावेद ने गंगा यमुना के दो भाइयों, एक पुलिस एक अपराधी के तर्ज पर गढ़ा था और अमिताभ बच्चन वाला किरदार उस वक्त के माफिया डॉन हाजी मस्तान के शुरुआती जीवन पर उतारा गया था, जो एक मजदूरों के बीच आत्मस्वाभिमान की लड़ाई लड़ता है। हालांकि अमिताभ बच्चन सिगरेट और बीड़ी नहीं पीते हैं, इसलिए इस फिल्म में भी बीड़ी पीने वाले मजदूर के रियलिस्टिक भाव में थोड़ी कमी है। सीन देखकर पता चल जाता है। एक दशक बाद फिल्म नरसिम्हा में भी सनी देओल पर बीड़ी पीते हुए सीन उतारा गया। यहाँ भी वह कमजोरी दिखती है कि सनी देओल को बीड़ी पीना नहीं आता, लेकिन एक्टिंग करना है तो किया जाता है। खैर आगे बढ़ते हैं। एक बार मैंने टीवी पर यश चोपड़ा साहब का साक्षात्कार दीवार के बारे में देखा था, जिसमें वे कहते हैं कि स्क्रिप्ट में कोई चेंजेस सेट्स पर बिल्कुल नहीं किया जाता था, जो डायलॉग पहले से लिखा हुआ है वही रहता था। यश चोपड़ा साहब आगे कहते हैं कि हीरो को स्टोरी के सीक्वेंस के तहत डायलॉग बोलने होते जरूर हैं, थोड़ी बहुत स्टाइल और अंदाज की छूट होती है, लेकिन कहानी के भाव पर डायरेक्टर की पकड़ तो होती ही है। और एक अवार्ड के मंच पर प्रोग्राम होस्ट करने वाले ने जब यश चोपड़ा साहब से उसके सबसे पसंदीदा हीरो के बारे में जानना चाहा तो यश चोपड़ा साहब का जवाब था अमिताभ बच्चन। वे कहते हैं कि अमिताभ बच्चन ने जमाना बदल दिया।
फख्र इस पे क्या कि जमाने ने बदला है तुम्हें, मर्द वो हैं जो जमाने को बदल देते हैं। All the best Amitabh ji.
Content यानी कहानी, कथा, पटकथा कहिए, सिनेमा की आत्मा है। किरदार में डूबे शरीर का प्रत्येक भाव चेहरे की मुद्रा से ज्यादा प्रभावी मुख से निकले डायलॉग की होती है। यही संपूर्ण भावों को लपेटकर किरदार को हीरो जब परोसता है तो उसके अपने अंदाज और स्टाइल का निर्माण करता है। इसमें कोई दुविधा नहीं कि अमिताभ बच्चन की वॉइस शानदार है।
रहीम चाचा, जो 25 बरस में नहीं हुआ वो अब होगा। अगले हफ्ते एक और कुली इन मवालियों को पैसा देने से इनकार करने वाला।
और इस अंदाज को प्रभावित कर दर्शकों के दिलों पर, दिमाग पर अमिताभ ने अपनी गहरी छाप छोड़ी। सुनील दत्त, धर्मेंद्र, फिरोज खान, राजेश खन्ना, विनोद खन्ना, अमिताभ बच्चन, विनोद मेहरा की पारी के बाद 1980 के दशक आते आते प्राय हिंदी सिनेमा का वह गोल्डन दौर खत्म हो गया। तीसरी पारी में अनिल कपूर, जैकी श्रॉफ, सन्नी देओल, संजय दत्त लॉन्च हुए। सिनेमा का स्तर, निर्देशन और एक्टिंग गिरते गए। दशक के थोड़ा पहले और बाद में गोविंदा, सलमान खान, शाहरुख खान, सैफ अली खान, अक्षय कुमार, अक्षय खन्ना, बॉबी देओल जैसे सितारे आए। फिल्म और हल्की होती गई। आज तो प्राय सभी जानते हैं कि एक दफा नहीं कई दफा सेट्स पर डायलॉग चेंज कर दिए जाते हैं। आज औसतन अच्छी फिल्में न बन पाने का कारण भी यही है। आज टेक्निकल अपेक्षाएं, टेक्नोलॉजी की धुम, इफेक्ट्स भी कहानी के मूल भाव को कमजोर और नष्ट कर रहा है। आज की फिल्में दर्शकों की याददाश्त को महीनों बांधे रखने में कामयाब नहीं हो पा रही है, क्योंकि रियलिस्टिक अप्रोच खत्म हो गया है। संगीत और गायकी तो प्रायः भारत में लुप्त हो गए। 1960, 70, 80 के दशक वाली बात सदाबहार हीरो की इमेज पर्सनालिटी की भी नहीं रही, डायलॉग भी नहीं रहे, ना कोई सोलो स्टाइल रह गया है। दीवार इस फिल्म की उम्र 50 बरस होने को आया है। आज भी यह फिल्म दीवार को आप जितनी बार देखें उतनी बार ही आंखें ठहरती चली जाती हैं। डायरेक्टर यश चोपड़ा की इस फिल्म पर अच्छी पकड़ का नतीजा है। अच्छी स्क्रिप्ट, अच्छे डायलॉग, अच्छे संगीत, सब के सब किरदार अपनी अपनी जगह पर फिट। और इस फिल्म की रीढ़ अमिताभ बच्चन द्वारा निभाए गए यह किरदार आज की फिल्मों का उम्र महज एक सप्ताह भी नहीं कि कोई एक सप्ताह भी अपनी याददाश्त में सहेज कर रखे। आज इस वीडियो में इतना ही, फिर कुछ नए विषयों पर फिल्मों की बात होगी। इस वीडियो में कोई गलती हो तो क्षमा करें। यह कोई जरूरी नहीं, यह संभव नहीं कि इस वीडियो में कही गई बात पर सब सहमत हों। नमस्कार।
है बम्बई नगरिया तू देख बबुआ।